राज्य के ऊपर बना कम दबाव का क्षेत्र आज कमजोर होकर परिसंचरण तंत्र के रूप में परिवर्तित हो चुका है और वर्तमान में ये दक्षिणी rajasthan के ऊपर स्थित है। इस सिस्टम के असर से पिछले दो तीन दिनों से दक्षिणी rajasthan के कुछ भागों में भारी से अत्यंत भारी बारिश दर्ज की जा रही है। आगामी अड़तालीस घंटों में यह सिस्टम धीरे धीरे साउथ वेस्ट rajasthan की ओर आगे बढ़ेगा। इसके असर से अगले चौबीस घंटों के दौरान उदयपुर, सिरोही, जालोर और बाड़मेर जिलों में कहीं कहीं भारी से अति भारी बारिश का दौर जारी रहेगा। वहीं दक्षिणी rajasthan के इन जिलों के आसपास लगने वाले क्षेत्र में भी कहीं कहीं भारी बारिश का दौर जारी रहेगा। इस सिस्टम का असर अड़तालीस घंटों बाद यदि देखें तो यह सिस्टम धीरे धीरे साउथ वेस्ट rajasthan की ओर अग्रसर होगा। इससे अगले अड़तालीस घंटों के दौरान भी जालौर, बाड़मेर और जैसलमेर के जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश के दौर के रूप में जारी रहेगा। शेष अधिकांश भागों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश के कुछ स्पेल्स जो है वो राज्य के ज़्यादातर भागों में देखने को मिलेंगे। इसके बाद उन्नीस बीस सितंबर से धीरे धीरे बारिश की गतिविधियों में एक बार कमी होगी। पूर्वी rajasthan के कोटा, भरतपुर और उदयपुर संभाग के कुछ भागों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश का दौर दिनांक बीस सितंबर के बाद भी जारी रहेगा। यानी कि फिलहाल अगले एक सप्ताह के दौरान rajasthan से मानसून की विदा होने के लिए परिस्थितियां फेवरेबल नहीं हैं। तो कुल मिलाकर इस बार मानसून औसत से देरी से विदा होने के लिए परिस्थितियां बन रही हैं।